सो हेरीवन आज कल सोशल मीडिया पर चारों तरफ थ्रेड्स की सरचा हो रहा है और फ्रेड्स पर बहुत से वीडियो भी बन चुके हैं और रील भी बन चुकी हैं जा Instagram के 100 crore plus download हैं वहीं Threads के 1 week के अंदर 5 crore plus download हो चुके हैं अगर आपने भी Threads पर account बना रखा है तो आपको पता होगा कि आपका जो Thread account है वो आपके Instagram से connect रहता है और आज कर सोशल मीडिया पर एक news circulate हो रही है तो आज इसी से related इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो वीडियो को अभी से कर दें लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले चले चलते हैं mobile की स्क्रीन पर तो मैंने यहां पर एक Threads के account को open कर लिया है आपको टैप करना है टू लाइन्स पर और फिर चले जाना है आपको help के अंदर और यहां पर आपको help center का option मिलेगा इस पर टैप करना है और फिर आपको स्क्रोल करके नीचे चले जाना है तो यहा यहां पर आपको चले जाना है manage your account के अंदर और यहां पर आप देख सकते हैं आपको option मिल जाता है delete your account का तो इस पर आप यहां से delete कर देते हैं तो आपके जो Instagram का account है वो भी साथ में delete हो जाएगा तो यहां से आप अपने threads के account को delete करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें otherwise आप अपने Instagram account को delete कर बेठेंगे तो फिलाल threads ने हमें account delete करने का option है वो नहीं दिया है हो सकता है इन future वो प्रवाइड कर दे तो अगर आप threads को use नहीं करना चाते तो आप इसको uninstall कर सकते हो I hope अब आपको जो doubt था threads के account को delete करने का वो clear हो गया होगा वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like कर चैनल को subscribe जरूर कर ले क्योंकि social media से related ऐसे interesting और informative content आपको यहां पर मिलते रहते हैं मिलते हैं next वीडियो में thanks for watching